जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। क्या हाल चाल है बेटे आप लोगों के? और Journal Entry का ये आपका लेक्चर चल रहा है और Journal Entry में आज हम आपको journal entry related to the income and expense इसके बारे में बताएंगे। भाई आप लोगों को हमने पांच एलिमेंट बताया था और वो पांच एलिमेंट जिनमें आपका सबसे पहले नाम था आपका एसेट्स, दूसरा था आपका लाइबिलिटी, तीसरा था आपका कैपिटल, फिर इनकम और फिर आपका क्या था, एक्सपेंस था। तो बेटे ये पांचों में से तीन तो आप निपटा चुके हो, तीन आप क्या कर चुके हो, निपटा चुके हो, अच्छे से समझ चुके हो कि किसके बढ़ने पे क्या होगा और किसके घटने पर क्या होगा। ठीक है, ये रहा वो रूल जो कि आप लोगों को मैंने बताया था। एसेट्स से रिलेटेड आपको बता रखा है कि एसेट्स बढ़ेगा तो हम उसे क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, एसेट्स घटेगा तो हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। लाइबिलिटी की बात करेंगे तो लाइबिलिटी बढ़ेगा तो क्रेडिट करेंगे और लाइबिलिटी घटेगा तो हम उसे क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। ठीक है, कैपिटल की बात करेंगे तो कैपिटल बढ़ेगा तो क्रेडिट करेंगे और कैपिटल घटेगा तो क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। और आज बारी है आपके इनकम और आज बारी है आपके एक्सपेंस की। ठीक है बेटा जी, जल्दी से आप लोग हेडिंग डाल दीजिए, journal entry related to the income. और जब भी, भी Journal Entry करेंगे तो बेटा ये दो नियम याद है आपको ना, ये दो रूल बताया था आपको मैंने, क्या आया, बिल्कुल सही, क्या आया क्या गया। जो आया वो है क्या है, मतलब या तो एसेट्स होगा या तो लाइबिलिटी या तो कैपिटल या तो इनकम या फिर आपका क्या बेटा एक्सपेंस, और फिर उसके आधार पर आप उसका ट्रीटमेंट करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था हमारा लाइबिलिटी हो गया, कैपिटल हो गया, और आज बारी है आपके इनकम और आपके एक्सपेंस की। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के हम लोग अपनी क्लास को क्या करते हैं, प्रारंभ करते हैं। और हेडिंग लिख लिया सब लोगों ने, journal entry related to the income. देखो बेटा, जब हम इनकम की बात करते हैं तो आपको पता है, मैंने आपको बता भी रखा है कि इनकम को दो कैटेगरी में बांटा जाता है। एक आपका डायरेक्ट इनकम होता है और एक आपका क्या होता है, इनडायरेक्ट इनकम होता है। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, एक चीज़ आप लोग स्टार दे के नोट कर लीजिएगा, income always credited, income always credited. ठीक है बेटा, इनकम ऑलवेज क्रेडिटेड। और जब आप एक्सपेंस की बात करोगे तो एक्सपेंस ऑलवेज डेबिटेड। ठीक है, एक्सपेंस ऑलवेज डेबिटेड। अब वो इनकम चाहे आपकी डायरेक्ट इनकम हो या चाहे वो इनकम आपकी क्या हो, इनडायरेक्ट इनकम हो, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। और एक्सपेंस चाहे आपका डायरेक्ट एक्सपेंस हो या चाहे आपका क्या हो, इनडायरेक्ट एक्सपेंस हो, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब एक्सपेंस अगर आपको दिखे तो आप आंख मूंद कर डेबिट कर दीजिए, ठीक है, ध्यान से समझो। अब तो ये पॉइंट, ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि नहीं आ गया आप लोगों को? इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब अक्सर कुछ बच्चे गलती क्या कर देते हैं कि जैसे जो सेल होता है उसको कभी-कभी डेबिट कर देते हैं, या जो परचेज होता है उसको कभी-कभी क्या कर देते हैं, क्रेडिट कर देते हैं। तो ऑलवेज एक चीज़ जान लीजिए, sale always be credited, sale always be credited, गलती करने का सवाल ही नहीं है, ठीक है। अभी फ़िलहाल हम लोग Journal Entry देखेंगे तो आपको चीज़ें ऑटोमेटिक समझ में आ जाएंगी। देखो चलो आओ पहला एंट्री देखते हैं, पहला पॉइंट देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा मैंने, cash sale of rupees one lakh, cash sale of rupees one lakh. तो देखो आपने सेल किया तो इसका मतलब आपकी इनकम बढ़ी होगी कि घटी होगी? भाई जर्नल प्रिसेप्शन, जर्नल अजम्पशन तो यही है कि अगर हम कोई सामान बेचते हैं तो हमारे लिए वो क्या होगा, प्रॉफिट होगा, हमारे लिए वो इनकम होगा। यानी अब सवाल वही उठता है कि सर क्या आया क्या गया। तो आपने कैश सेल किया, इसका मतलब है बाबू आपका कैश बैलेंस बढ़ा कि नहीं बढ़ा? ऑब्वियसली बढ़ा। और साथ ही साथ आपका इनकम, इनकम जिसका नाम क्या है सेल, ये भी बढ़ा कि नहीं बढ़ा? ऑब्वियसली बढ़ा बढ़ा। अब देखो कैश आपके लिए क्या है, एसेट्स है, सेल आपके लिए क्या है, इनकम है। कैश बढ़, एसेट्स बढ़ता है तो क्या करते हैं, डेबिट। इनकम बढ़ता है तो क्या करते हैं, क्रेडिट। तो बताओ मेरे लाल क्या एंट्री होगी? एंट्री होगी आपकी, बिल्कुल सही आंसर है sir, cash account debit to sale account. कितने रुपए से? एक लाख से इधर और एक लाख से इधर। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? नो सर। चलो एक और क्वेश्चन करते हैं, देखो ध्यान से। Good sold, good sold to Ram, good sold to Ram of rupees fifty thousand.
अब देखो, आपने राम को पचास हज़ार रुपये का सामान बेचा, पैसा क्या रिसीव हुआ? क्या ये कैश ट्रांजैक्शन है या क्रेडिट ट्रांजैक्शन है? देखो, इसको पहचानने का नियम हम पहले बता चुके हैं, दोबारा नहीं बताने वाले हैं। बताया है नियम ना? हाँ, चार ट्रांजैक्शन दिए थे, ठीक है। तो ये ट्रांजैक्शन आपका क्या कहलाता है? क्रेडिट कहलाता है, ठीक है। अब देखो, अब आप ये बताओ कि जब आप किसी को उधार में सामान बेचते हो, पैसा तो रिसीव होता नहीं है, तो उसके जगह हम उस व्यक्ति को क्या नाम दे देते हैं? डेटर नाम दे देते हैं कि नहीं दे देते हैं? और ये डेटर आपका क्या हो रहा है? बढ़ रहा है। और आपको भी पता है कि सर डेटर मतलब क्या होता है? एसेट्स। और उसी के अपोजिट आपका सेल भी तो बढ़ रहा है, क्योंकि आपने राम को सामान क्या किया है? बेचा है कि नहीं बेचा है? डेटर आपके लिए एसेट्स है, सेल आपके लिए क्या है? इनकम है। अब बताइए इसको क्या करेंगे? डेबिट करेंगे और इसको क्या करेंगे? क्रेडिट करेंगे। तो बाबू क्या एंट्री होगी ज़रा बताओ। अब देखो यहाँ पे आप लोग कर गए गलती। अगर नाम दे रखा है तो आप नाम लिखिए, और अगर नाम नहीं दे रखा तो फिर डेटर लिख दीजिए, कोनो दिक्कत उसमें नहीं है। यानी एंट्री क्या होगी बेटा? Debtor account debit to sales account. हाँ, तो वही तो मैं कह रहा हूँ कि अगर नाम दिया है तो नाम रखेंगे और नहीं तो डेटर लिखेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे नाम दे रखा है तो आप डेटर मत लिखिए, यहाँ पे क्या लिख दीजिए? राम लिख दीजिए। ठीक है बाबू। कितने रुपए से? पचास हज़ार से। कितने से? पचास हज़ार से। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया? चलो आगे देखेंगे एक और। अब देखो यहाँ पे कैश और क्रेडिट दोनों को मिक्स कर देते हैं। अभी आपने कैश देखा, अभी आपने क्या देखा? क्रेडिट। जनरली क्या होता है कि सामान उधार में भी बेचते हैं और जनरली सामान हम लोग किस में बेचते हैं? नकद में भी बेचते हैं। तो अभी देखो, good sold to Mohan Pyare, good sold to Mohan Pyare of rupees one lakh, he paid, he paid sixty percent in cash.
हाँ, he paid 60% in cash. तो मोहन प्यारे को आपने सामान बेचा, तो इसका मतलब आपने सामान बेचा, आपका सेल बढ़ा। और आपको भी पता है कि सेल का मतलब क्रेडिट सेल और कैश सेल दोनों होता है। तो आपने सेल कितने का किया सर? 1 लाख का हमने सेल किया, यानी 1 लाख से हमारी इनकम बढ़ गई। लेकिन सवाल ये उठता है कि आपको पैसा मिला क्या? हाँ सर मिला है ना। कितना मिला है? 60%, यानी 1 लाख का सा-, 60% यानी 60,000 से आपका कैश बैलेंस क्या हो गया? बढ़ गया। और कैश आपके लिए क्या है? एसेट्स है। लेकिन सर 40,000 मिलना बाकी है, तो ये 40,000 आपके क्या बन गए बाबू? डेटर बन गए कि नहीं बन गए? और आपको भी पता है ये क्या होता है? एसेट्स। तो यहाँ पे आपकी एसेट्स बढ़ रही है, तो इसको क्या करेंगे? डेबिट, और इसको क्या कर देंगे फिर हम? क्रेडिट। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोनो दिक्कत? एंट्री क्या होगी? हाँ, cash account debit to cash account debit, फिर मोहन प्यारे, हाँ देखो कितना प्यारा नाम है मोहन प्यारे। मोहन प्यारे कितने से? 40,000 से। और ये कितने से? 60,000 से। और टू सेल कितना आपका? 1 लाख से। <clears throat> बताओ कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? ज़्यादा कोई कॉन्सेप्ट या कोई बेस आपका Journal Entry का नहीं है। बात समझ में आ गई बेटा? चलें आगे, हम लोग नोट डाउन कर लिया। चलिए फिर अब बारी है एक प्यारे से क्वेश्चन की, लेकिन क्वेश्चन को हम पढ़ें उससे पहले ज़रा छोटी-छोटी बातें देख लेते हैं, याद कर लेते हैं। जैसे सवाल कई बार आता है कि Journal Entry क्या होती है, उसका भी आंसर आप लोगों के पास होना चाहिए भाई, ठीक है। तो Journal Entry क्या होती है, देखिए आंसर दिया है, ठीक है। Journal Entry क्या है? Journal Entry is the record of the business transaction in your business book. In double entry book keeping you make a at least two ledger two journal entry for every transaction. ये तो हमको भी पता है कि सर दो एंट्री करनी है, दो सॉरी दो, अ, इफेक्ट दिखाना है, डेबिट और क्रेडिट करना ही करना है, ठीक है। फिर कहता है कि because a transaction can create a lot of change in the business, book keeper track them all with the journal entry. यानी आप Journal Entry की सहायता से किसी भी ट्रांजेक्शन को बड़ी ही सरलता से क्या कर सकते हो बेटा, ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। हिंदी में भी लिखा है, हिंदी में लिखना हो तो हिंदी में लिख लीजिएगा, इंग्लिश में लिखना हो तो इंग्लिश में लिख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बेटा। ठीक, तो ये हो गया Journal Entry का मतलब।
अब उसके बाद कुछ और बातें, ये ज़रूर लिख लीजिएगा कि कौन-कौन से सॉफ्टवेयर हैं, ठीक है। इसका पीडीएफ भेजा गया आप लोगों को ना, तो पीडीएफ ये ज़रूर लिख लीजिएगा, ये सॉफ्टवेयर हैं, ठीक है। फॉर्मेट, ठीक है, इसका पीडीएफ आपको भेजा गया है भाई। ये फॉर्मेट आप बना लीजिएगा, ठीक है। फॉर्मेट के बाद ये रूल लिख लीजिएगा, रूल लिखने के बाद ये भी, अ, रूल ऑफ Account भी लिख लीजिएगा पूरा प्रॉपर, ठीक है। ये ट्रेडिशनल रूल ज़रूर लिख लीजिएगा जो मैंने आपको लिखाया है, ठीक है। सारी चीज़ें हमने समझा दी आपको, ठीक है। मीनिंग ऑफ एसेट्स ये भी आपको समझा दी, समझाया जा चुका है। मीनिंग ऑफ लायबिलिटी ये भी लिखाया गया है और समझाया भी गया है आपको। फिर कैपिटल रिसिप्ट्स, कैपिटल रिसिप्ट्स, ये सारी चीज़ें, एक्सपेंसेस, एक्सपेंडिचर। चलिए कुछ बातें और देख लेते हैं बेटा, देखेंगे ज़रा ध्यान से। अच्छा, क्या रिसिप्ट्स में मैंने आपको बताया था कि दो तरीके की होती है, रेवेन्यू रिसिप्ट्स और कैपिटल रिसिप्ट्स ना। एक्सपेंसेस की बात करते हैं तो एक्सपेंसेस भी आपका दो तरीके का है, रेवेन्यू और कैपिटल, ठीक है। डेफर्ड है, देखिए डेफर्ड क्या होता है, कई बार ये सवाल पूछा गया है कि what is the deferred revenue expenses. देखिए डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंसेस एक ऐसे एक्सपेंस होते हैं जिनका वास्तव में आप उसको ना तो देख पाओगे ना तो छू पाओगे, या आप ये भी कह सकते हो कि सर जो आपके फ्यूचर के लिए तो है लेकिन किस फ्यूचर के लिए है वो हमें नहीं पता है। जब भी, भी आप कोई भी एसेट्स लेते हो बेटा तो उसका एक लाइफ आपको दिया जाता है कि ये चार साल चलेगा, पाँच साल चलेगा, छः सौ घंटा चलेगा, दस हज़ार घंटा चलेगा। जैसे हम ये बल्ब लिए हैं तो इस बल्ब पे लिखा है छः हज़ार घंटा। अब छः हज़ार घंटा चाहे लगातार चला लियो या चाहे उसको आठ आठ घंटा नौ नौ घंटा के हिसाब से कर लियो, ठीक है। तो डेफर्ड में क्या है कि हमें कोई टाइम नहीं दिया रहता, इसी वजह से हम इसको नाम क्या दे देते हैं, डेफर्ड। लेकिन इसमें लिखा क्या है, कहता है कि there are the certain expenses, कुछ ऐसे खर्चे हैं which are the revenue in nature, जो कि रेवेन्यू नेचर के होते हैं, लेकिन the benefit of which derived over the number of year, यानी आप इनको साल भर के हिसाब से कर तो रहे हो लेकिन इसका प्रॉफिट आपको वो फ्यूचर में देगा। जैसे जो हम एडवर्टाइजमेंट करते हैं, जैसे मान लीजिए हमने बैनर लगवाया, अब बैनर हर जगह दस बैनर लगवाया, नाइन्टी परसेंट चांस है कि दस में से नौ जगह बैनर कोई ना कोई उखाड़ के लेके चला जाए, करते भी हैं लोग।
मेरे चाहने वाले मेरी बैनर बड़े प्यार से ले जाते हैं, कुछ नहीं मिलता तो फोटुए काट लेते हैं, ठीक है। तो ठीक है, लेकिन दस में से, दस में से अगर एक भी बचा रह गया तो वो कहीं ना कहीं मुझे दे देगा फ़ायदा कि नहीं दे देगा, वो मेरे लिए क्या कहलाएगा, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहलाएगा, ठीक है। बाकी प्रॉफिट पता ही है आप सबको, ये भी बता रखा है, प्रॉफिट बराबर रेवेन्यू माइनस एक्सपेंसेस, ये सारी चीज़ें बता रखी हैं। अगर आपने इसको नोट नहीं किया है तो इसको नोट ज़रूर करिएगा। गुड्स भी बता रखा है, परचेज भी बता रखा है, परचेज रिटर्न भी बता रखा है। यानी जो आप लोगों को मैं टर्मोलॉजी पढ़ा रहा था, ध्यान दीजिए, जो टर्मोलॉजी मैं आपको पढ़ा रहा था वो ऐसे ही हवे में नहीं पढ़ा रहा था। जो आप लोग एडिशनल इंफॉर्मेशन <laughs> लिखे हो ना, वो एडिशनल इंफॉर्मेशन नहीं, वो Journal Entry है, देख लो। डेटर, ठीक है, creditor, bill receivable, bill payable, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप, आप लोग यहाँ तक पूरा का पूरा नोट डाउन करेंगे। हाँ, रही बात डिस्काउंट की, तो वो मत करिएगा, क्योंकि अभी डिस्काउंट का Journal Entry और डिस्काउंट का क्लासिफिकेशन अभी आप लोगों को बताना है। तो एक प्यारा सा छोटा सा क्वेश्चन आपको लोगों को हम दे रहे हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को खाली ऑफलाइन वालों के लिए ही है, ऑनलाइन वालों के लिए भी कट जाएगा ये, ठीक है। हाँ, ऑनलाइन वालों के लिए कट जाएगा ये। चलो फिर आ, बाकी मुझे इजाज़त दीजिए, ऑफलाइन वाले इंतज़ार करें, मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ। बाकी आप लोग इंतज़ार कर, बाकी आप लोग मुझे इजाज़त दीजिए, और कोई भी समस्या हो तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, या अगर आप क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसी नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हर दिन आप लोगों के लिए ही ये क्लासेस चलाई जाती हैं। ख्याल रखिए आप सभी अपना। जय महाकाल।